जब किसी नॉन वायलेंट आदमी के पीछे एक वायलेंट आदमी पड़ जाए, उस नॉन वायलेंट आदमी के सामने एक बहुत ही वायलेंट आदमी का खड़ा होना जरूरी।
दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते होंगे, 21 अप्रैल को ईद के मौके पर बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई थी बॉलीवुड के सुल्तान salman khan की फिल्म Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. और इस मूवी को रिलीज हुए 15 दिन पूरे हो चुके हैं और 16वें दिन ये सिनेमाघरों में चल रही है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस मूवी ने पहले 15 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर कितने करोड़ का कलेक्शन किया, साथ ही साथ बात करेंगे ये फिल्म 16वें दिन यानी आज इंडियन बॉक्स ऑफिस और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस में कितने करोड़ का कलेक्शन कर सकती है। तो वीडियो में शुरू से लेके एंड तक बने रहिएगा। अगर आप salman khan को बेहतरीन अभिनेता मानते हैं या इनकी फिल्में देखना पसंद करते हैं। फरहाद सामजी के डायरेक्शन में बनने वाली ये फिल्म एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसे 100 करोड़ के मोटे बजट से बनाया गया है। बात करें इस फिल्म के स्टार कास्ट की, तो इस फिल्म में हमें देखने को मिले salman khan, उनके साथ pooja hegde, साथ ही साथ देखने को मिले वेंकटेश दग्गुबाती और जगपति बाबू। आपको बता दें मूवी को लेकर ऑडियंस के बीच काफी ज्यादा क्रेज बना हुआ था, जिसके चलते ये मूवी आज भी बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई करने में लगी हुई है। और अगर बात करें इस फिल्म के पहले 16 दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो इस फिल्म ने अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 15 करोड़ 81 लाख का कलेक्शन किया। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने 69 करोड़ 81 लाख का कलेक्शन किया। और इस तरह salman khan की ये फिल्म पहले 10 दिनों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 102 करोड़ का नेट कलेक्शन कर चुकी थी। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस में ये फिल्म 165 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर चुकी थी। और इस तरह से इस फिल्म ने 11वें दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 2 करोड़ 20 लाख, 12वें दिन 1 करोड़ 30 लाख, 13वें दिन 1 करोड़ 10 लाख और 14वें दिन 1 करोड़ का कलेक्शन किया। और 15वें दिन भी इस फिल्म का 1 करोड़ का कलेक्शन रहा। इस तरह ये फिल्म पहले 15 दिनों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 109 करोड़ का कलेक्शन कर चुकी थी। वहीं बात करें world wide box office collection की, तो ये फिल्म पहले 15 दिनों में वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 180 करोड़ का कलेक्शन कर चुकी थी। और अगर बात करें इस फिल्म के 16वें दिन यानी आज की, तो ये फिल्म अपने 16वें दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 1 करोड़ का कलेक्शन कर सकती है। और इस तरह से इस फिल्म का पहले 16 दिनों का इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 110 करोड़ का कलेक्शन हो सकता है। और वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस में ये फिल्म पहले 16 दिनों में 182 करोड़ का कलेक्शन कर सकती है। तो दोस्तों अगर आप salman khan की फिल्म Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan को देख चुके हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको ये फिल्म कैसी लगी।